फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो कुछ बेसिक चर्चा पे हम करेंगे और बेसिक चर्चा पे ये है कि गुलाब प्लांट्स के लिए और किस किस फर्टिलाइज़र की आवश्यकताएँ होती हैं और मिट्टी में जो लोग करते हैं। <clears throat> गुड मॉर्निंग आप सभी को। मिट्टी में जो Plant करते हैं वो कुछ बेसिक चीज़ पे आज हम बात करेंगे कि गुलाब में कौन-कौन सी फर्टिलाइज़र की आपकी आवश्यकता होती है। मिट्टी के लिए हम छोटी सी एक बेसिक के तौर पे हम काम करेंगे कि बेसिक जानकारी यही रहेगी कि हमें फर्टिलाइज़र कौन सा ख़रीदना है, कैसे प्लांट्स लगाने हैं और किस तरह से प्लांट्स को हमको आगे बढ़ाने हैं। ये छोटा सा एक्चुअली वीडियो इसलिए है कि बहुत सारे लोग कमेंट्स करके और कुछ पूछते रहते हैं कि सर कौन सी फर्टिलाइज़र, जैसे Plant होता क्या है ना गुलाब में, हम लोग यही देखते हैं। अगर हम आपको इतना छोटा Plant दिखाते तो मेरा वीडियो आप नहीं देखते इतना, अगर ये सब हम दिखाएंगे तो ही आप देखेंगे। तो बस वही बात है, जो मार्केट में दिखता है वही बिकता है। सब लोग यही पूछते हैं सर आप क्या दे रहे हैं कि इतना ये हो रहे हैं। तो ये बेसिक चीज़ होती है, मन में एक लालच होती है, वो मेरे अंदर भी है आपके अंदर भी है, वो सारी चीज़ें हैं। वेरी गुड मॉर्निंग सर। और थोड़ा सा आज हम डिटेल्स बात हम करते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी हम बात करते हैं कि हम गुलाब Plant करने के लिए हमें सबसे पहले क्या-क्या चीज़ की आवश्यकताएं होती हैं। और मौसम सर मेरे यहाँ भी बहुत ख़राब है, आज मैं लाइव नहीं, और एक चीज़ और है कि हो सकता है अब संडे को ही हम लाइव करेंगे, अब लाइव हम करेंगे नहीं, क्योंकि डेली डेली आदमी करता है ना, तो वही चीज़ है कि दामाद जो है घर में अगर डेली डेली आने लगे तो उसका वैल्यू ख़त्म हो जाता है। तो थोड़ी सी लाइव हम कम करेंगे, एक लाइव इसलिए क्योंकि बहुत सारे टॉपिक हम दे दिए हैं और वीडियो लोगों को देखना भी चाहिए। डेली रनिंग पे होगा तो शेड्यूल, इसके बाद जो वीडियो हम लेके आएंगे वो फीडिंग के लेके आएंगे, जो हम कराते हैं अपना कमर्शियल ग्रेड का फीडिंग का, तो अगला वीडियो उसी पे आएगी। और संडे को ही हम लाइव एक बार आएंगे, थोड़ा सा गैप करेंगे, थोड़ा सा हम भी काम में थोड़ा व्यस्त हैं, तो ये आखिरी लाइव है, इसके बाद संडे को ही लाइव करेंगे। एक नॉर्मल वीडियो हो सकता है शनिवार को हम दें, फीडिंग की चार्ट हमको देनी है, जैसे कि जो बेसल सूट उठ चुका है उसके आगे की जो गर्मी की जो फीडिंग है वो एक हम बना के देने वाले हैं। वो दो महीना पहले ही फीडिंग बना चुके थे, थोड़ा सा उसमें करेक्शन करेंगे, आज ऑफिस में जाएंगे तो थोड़ा समय का नहीं होने की वजह से इसलिए नहीं कर रहे हैं। तो बात करते हैं हम कि गुलाब अगर Plant करने हैं तो हमें एक एक स्टेप हम आगे बढ़ते हैं, किस किस बातों को मुझे ध्यान देना है। नए ग्रोवर जो है वो अक्सर गलतियाँ क्या करते हैं। सबसे पहले कि फ्रेंड्स ज़्यादा हमको प्लांट्स और आईडी फूल देख करके नहीं जाना है, दस Plant ही आप कीजिए। Plant एक साल तक तो बहुत मज़ा आता है, जब दूसरा साल में प्रवेश करता है तो उसके बाद सारी कहानी चालू होती है। जब तीसरा साल में पूरी प्रवेश कर जाता है उसके बाद Plant इतनी रुलाएगा। अभी तो मेरे को, मुझे अपनी बात बता रहा हूँ, मुझे तो खूब मज़ा आ रहा है, अभी खूब चमक रहा है, खूब हो रहा है। ये जैसे अब, अब जो हमारी जो चैलेंज मेरे साथ होने वाली है वो बहुत विपरीत होने वाली है, और आप लोग भी करेंगे। अभी तो, तो खूब किए, अभी क्या हो गया कि आप वो हो गए। तो ये मैं अभी ही इस वीडियो में ही कर दे रहा हूँ। दो साल का जब प्लांट्स जब सर, जब जाता है जब वो एज होता है, जब वो बड़ा होता है, तब बहुत बड़ी चैलेंज होती है। और तीसरा साल में तो सोचिए इतना रुला देता है कि पूछिए मत। तो वो एक छोटी सी बात है। सबसे पहले हम मिट्टी फ्रेंड्स, अच्छा क्वालिटी का हम मिट्टी अब गार्डन का सोइल लेंगे, जहाँ पे पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा हैं, उसके जड़ के पास से हम मिट्टी लेंगे और उसमें से खूब बढ़िया लीफ कंपोस्ट, गोबर की सड़ी हुई खाद डाल के, single super phosphate, humic acid, mycorrhiza, ताम झाम जितना है, हड्डी का चूरा वगैरह जो हो, सॉन्ग सिंह चाचा, ऐसी एक वेल ड्रेन सोइल हम बनाएंगे बालू वगैरह डाल करके, ताकि पानी आपके पॉट में रुके ना। बहुत लोग बोलते हैं कि सर राइस खस आप क्यों नहीं बताते हैं, राइस खस क्यों नहीं डालते हैं। तो देखिए राइस खस में फंगस पनपता है, वेल ड्रेन सॉइल तो होता है उसमें, राइस खस अगर आपको यूज करना है तो उसको जला दीजिए थोड़ी सी, हाफ बर्निंग करके, उसके बाद आप यूज कर सकते हैं। बहुत लोग कोकोपीट भी थोड़ी सी डालते हैं उसमें मॉइस्चर को बरकरार रखने के लिए, तो ये चीज़ भी है। उसके बाद फीडिंग की मेन बात है, ये वीडियो बनाने का यही मकसद है कि हमको क्या-क्या सामान खरीदना है। अब देखिए बात क्या है, सामान खरीदने के पीछे लॉजिक क्या है कि मिट्टी में बहुत सारी फीडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर मिट्टी बहुत अच्छा अगर आप बना दिए तो मिट्टी की ज़्यादा उसका वो नहीं है। मिट्टी में ऑलरेडी पोषक तत्व तो होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास सब कुछ होता है, अगर आप मिट्टी अच्छी क्वालिटी का अगर आप बना लिए तो। और दूसरी चीज़ ये है कि हम तेरह चालीस तेरह बेस फोलियर कंपनी का एक हमको चाहिए, हाइफा कंपनी का ट्वेंटी ट्वेंटी का चाहिए हमको, ये दो फीडिंग हो गया, ठीक है। फ्लावरिंग के लिए नहीं काम करना है, एक जीरो से थोड़ी सी उठाने के लिए। अगर आपके पास बजट हो तो बारह इकसठ की फीडिंग आप ले सकते हैं, हम सॉइल के लिए बता रहे हैं। ये तीन फीडिंग के अलावा चौथा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फीडिंग में, ठीक है। बारह इकसठ आप एक महीने चला लीजिए, एक कमर्शियल ग्रेड की फीडिंग के बारे में हम बता रहे हैं। एक महीने बारह इकसठ चल जाएगा जब मिट्टी में प्लांट्स थोड़ी सी आपकी उठने लगेंगे, लिप्स आ जाएंगे, उसके बाद तेरह चालीस तेरह की फीडिंग हम अगले एक से डेढ़ महीने या अल्टरनेट डे पे आप चला सकते हैं। एग्जाम्पल में जैसे कि हमको हफ्ते में तीन फीडिंग करना है, चार फीडिंग करना है, तीन फीडिंग तो बहुत है सॉइल के लिए, ठीक है। तो आप ऐसे कर सकते हैं, एक बार जो है दो बार तेरह चालीस तेरह दे सकते हैं बेस फोलियर कंपनी का, बाकी किसी कंपनी का नहीं चाहिए, ये आप स्ट्रिक्टली समझ लीजिए। और एक फीडिंग जो है ट्वेंटी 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 यानी बीस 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 हाइफा का आप एक ग्राम दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से सॉइल मीडिया में दे सकते हैं। ये तीन फीडिंग हो गया आपका, तीन फर्टिलाइजर हो गया। अब आते हैं पीजीआर की तरफ। सिंजेंटा कंपनी का इसोबियन आप ले सकते हैं, एक ये हो गया। दूसरा बायोवीटा ले सकते हैं, ठीक है। और ये दो चीज़ हो गया। रूट अच्छी डेवलप करने के लिए प्लानोफिक्स ले सकते हैं, ठीक है। ये सारी फीडिंग जो है, ये पीजीआर आपके सौ से डेढ़ सौ रुपये के अंदर आ जाएंगे, कम पैसे में आएंगे, ठीक है। ये दो चीज़ हो गया, ठीक। इसको कैसे यूज करना है, आप ड्रिंच करेंगे बायोविटा, स्प्रे लगाएंगे ईसा ओबियन हफ्ता में दो बार, ठीक। प्लानोफिक्स हर महीने में मिट्टी में एक बार दे सकते हैं, चार एम एल, चार लीटर पानी में मात्र एक एम एल, महीने में मात्र एक बार, ये बहुत है, ठीक है, ये बहुत है। अब ये दो चीज़ हो गया। तीसरी चीज़, अगर हम फंगिसाइड पेस्टिसाइड की अगर हम बात करें तो हमको क्या लेना है। फंगिसाइड पेस्टिसाइड में एक आपको लेना है बबिस्टीन रूट जोन में डालने के लिए, और एक आपको लेना है मिस्टर टॉप। <clears throat> ये दो चीज़ पर्याप्त है, ठीक है। अब अगर माइटिसाइड वगैरह में हमको जाना है, अगर आप बजट एफर्ट कर सकते हैं तो आप एक जोडस ले सकते हैं, काका ले सकते हैं और ओवरऑल ले सकते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ओवरऑल आप ले लीजिए एक ठो, 500 प्लस के वो आते हैं। और दूसरी चीज़ आपको कॉन्फिडोर लेना है, थ्रिप्स और माइट्स दोनों के लिए ये हो गया। इसके अलावा बाकी किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आपको प्लांट के साथ उस कैटेगरी में आप ढलना पड़ेगा कि प्लांट्स को समझना पड़ेगा। दस प्लांट कीजिए और दस प्लांट से ही अच्छे से आपको धीरे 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 ऐसे आपको वातावरण आपको बनाना पड़ेगा। टॉर्चर नहीं करना है प्लांट्स को। प्लांट से प्यार वो प्लांट्स करे, आप बातें कीजिए प्लांट से, समझिए। और हम थोड़ी सी वीडियो लंबा नहीं करना चाहते, इसलिए अपनी कुछ पर्सनल बात नहीं बताते हैं। ये सब के पीछे एक छोटी सी हम शॉर्टकट में बता रही है, ये सब के जो भी कुछ है ना, हमको किसी ने बताया नहीं है, ये खुद हमको बताया है। आपको हंसी भी आएगी कि ये सर क्या कह रहे हैं, ये हकीकत है। मैं बहुत अनजान था और इसीलिए जो है ये सब जो भी कुछ है ना, ये हमने कहीं से सीखा नहीं है, ये इसने खुद मुझे सिखाया है, ये फैक्ट है। और आज हम जो करते हैं वो ये कहना मानता है, ये जो कहता है हमसे खुद कहता है कि हमारे प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। और आपकी आँख ही आपकी असली मशीन है। अभी कोई भी चीज़ अगर प्रॉब्लम होगा ये खुद कहता है कि देखिए मुझे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ रही है। आपको धीरे धीरे जब एक्सपीरियंस होगा ना, वीडियो आप देख लीजिए, थोड़ी बहुत ज्ञान मिल ही जाएंगे, आप प्लांट्स कर सकते हैं, ठीक। दूसरी चीज़ <clears throat> आ, आपको जो हम सर बताए हैं आपको कि प्लांट्स में आपको बायोविटा को ड्रिंच करना है, ठीक, प्लानोफिक्स को ड्रिंच करना है, ईसा ओबियन को स्प्रे करना है, ठीक है। आपको अब चीज़ है, आपकी जो पत्ती थोड़ी सी भर जाए, अच्छी मेच्योरिटी हो जाए, इस तरह से हो जाए जब ना, तब आपको जो है आइस की वाटर से ही आपको स्प्रे करना है। प्लांट्स को उस दिशा में हमको आगे रखना है, इस तरीका से रखना है कि प्लांट्स में बीमारी आने से पहले रोका जा सके, ताकि प्लांट्स आपके डेवलप हो सके। प्लांट्स की एक सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको बीमारी से बचाना पड़ेगा। एक शेड्यूल हम मेंटेन करेंगे, उसके बाद आप रोजेस प्लांट्स को कर सकते हैं। बाकी।
ऐसा कुछ भी आपको नहीं खरीदना है जिससे आपके फालतू पैसे बर्बाद हों। किसी के कहने में बात को नहीं आनी है। ये तीन ही चीज़ ऐसे हैं जिससे प्लांट्स ग्रोथ कर सकते हैं। हमें किसी देख करके गुमराह नहीं होना है कि ये mixfood है और चाहे ये चीज़ है, अरे यार इससे तो कुछ नहीं हो रहा है, ऐसा है कि दो ग्राम ये, पाँच ग्राम ये, तीन ग्राम ये डाल करके दिखा रहे हैं, डाल के देखे क्या, नहीं, ऐसा नहीं करना है। अगर ऐसा रहता तो कंपनी फीडिंग बना करके नहीं देती। तेरह चालीस तेरह की फीडिंग जो होती है, बीस प्रकार के मिक्स कंपनी उसमें ऑलरेडी डाली रहती है। ट्वेंटी ट्वेंटी में अठारह प्रकार के न्यूट्रिएंट डाली रहती है। आप जितना आप वीडियो देखते हैं, जितना इधर उधर देखते हैं ना, उससे कई ज़्यादा कंपनी दिमाग लगा कर बैठी रहती है। कंपनी ऐसी नहीं है और इसीलिए रिजल्ट मिलता है, ठीक है। और बावन चौंतीस, तेरह जीरो पैंतालीस, ये सब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी शुरुआती अवस्था में। क्यों नहीं पड़ेगी, इसके पीछे कारण है, क्योंकि हम बारह इकसठ अगर हम दे दिए तो प्लांट्स में रूट की डेवलपमेंट हो चुकी रहेगी महीने दिन में। उसके बाद हमको ग्रोथ लेना है, नोड जो होगा उसको बढ़ाना है। फ्लावरिंग ऑलरेडी तेरह तेरह चालीस तेरह बेस फोलियर में भर भर के वैसे ही आ जाएंगे। फूल आपको नहीं लेना है अगले छः महीने तक, सात महीने से एक फूल खिला लीजिए और देख लीजिए उसकी आईडी। उसके बाद प्रिंचिंग करते रहना है, बूसी प्लांट्स को बनाना है। जैसे हमने बूसी बनाया अपने प्लांट्स को, आप देख रहे हैं ना, आज ये दिखाएंगे तो कहेंगे अरे सर क्या डालते हैं, कुछ हमको भी बताइए। सब्र रखना है, सब्र ही मेन चीज़ है गुलाब के लिए। ये बेसिक चीज़ को उठाना है, प्लांट्स को ट्रिमिंग कट करते रहना चाहे नीचे से झंकार बने प्लांट्स। और एक बार आपका झंकार बन गया, पानी बहुत कम ध्यान दे करके देना है, जब मिट्टी सूख जाए तो ही आपको पानी देना है। इतने ही फीडिंग से आप गुलाब कीजिए, सिंपल में कीजिए, आपके घर में पंद्रह बीस फूल आसानी से आ जाएंगे। आपको मगजमारी करके अपने घर में जो है फैक्ट्री नहीं खोलना है। कभी ये ले लिए, कभी वो ले लिए, दस बार एक ही एक ही चीज़ को दस बार अट्टा मार रहा है कोई वीडियो बना बना के, वो खरीद के ला दिए। आपको ये सब नहीं करना है। जो फैक्ट है वो फैक्ट है। और हम ये सब चीज़ आप लोग के लिए इसलिए बताते हैं कि हमने बहुत पैसे बर्बाद किए हैं, साठ सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार रुपये हम गुलाब पे खर्चा कर चुके हैं। आज अपनी बात बता रहे हैं, इतना आप लोग मत कीजिए। हम बहुत ठोकर खाए हैं तब आज हमारा जो है बीपी थोड़ी सी हाई हुआ है। इसलिए हाई हुआ है कि ताकि आप लोग जो है उस चीज़ में ना आ जाए जिस चीज़ हमने जो गलती किया है। और मेन बात क्या है कि नए जब आप प्लांट्स लगाएंगे तो थोड़ा सा साइड में ही हल्का सा रखेंगे, और ठंडी है तो कोई दिक्कत नहीं है। सावरिंग प्रॉपर देना है, नोड एक्टिव करने पे ध्यान देना है। बस इतना आप करेंगे, बहुत धीरे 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 चलेंगे आपके प्लांट्स। लेकिन आप पेशेंस रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ हम देख करके हम सर अपना फोड़ लेंगे, सर हमको बताइए पत्ती कैसा चमकता है, कुछ हार्मोन बताइए, कोई पीजीआर बताइए जो हम डालें मेरा भी कल से चमकने लगे। मेहनत है ये, सात साल मुझे लगे, तीन साल दो साल से मैं भी कर रहा हूँ, टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है। गुलाब के लिए बहुत लंबी लड़ाई लड़ना पड़ता है और इसीलिए मैं बोला हूँ दस Plant कीजिए। अब कुछ लोग बोलेंगे सर वेराइटी कौन कौन सा ले जो घर में प्लांट्स करना है। आपको दो चार हम आईडी बता रहे हैं, उस पर ही आपको फोकस करना है। सबसे पहले तीन एके हो गया, आ, आपका सोलारी हो गया, स्वीट एविलांच हो गया, वाइट एविलांच हो गया, पिंच एविलांच हो गया। ये ऐसी आईडी है जो सबसे ज़्यादा फूल देने वाली आईडी होती है और बीमारी से लड़ने की ताकत होती है। इसकी पत्ते की एक अलग ही रौनक होती है। इस तरह के प्लांट्स जो हैं आप आईडी मंगा सकते हैं। मूनस्टोन हो गया, मोहना हो गया, ये सब आईडी हम बहुत पहले भी बताए हैं। कुछ इंडियन वेराइटी भी है, उस पर भी आप कर सकते हैं, ठीक है। पिंचिंग करते रहना है, फ्लावरिंग की तरफ हमको ध्यान नहीं देना है, फ्लावरिंग तो ऐसे ही आ जाएंगे। ये सारी चीज़ें से आपके प्लांट्स में फुटाव भी अच्छा होगा, पत्ती भी चमकेगा, रूट भी अच्छे डेवलप होंगे और कम खर्चे में है, ठीक है। अब जो सिंडर मीडिया में करना चाहते हैं, अगर पैसे अफोर्ड कर सकते हैं तो उसके लिए तो बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी हम दिए हैं, यही फीडिंग उसमें भी है। हाँ, फ़र्क यही है कि उसमें कुछ चेंजिंग हो जाती है थोड़ी सी उसमें, क्योंकि है क्या कि मिट्टी में ऑलरेडी पोषक तत्व तो होते हैं और सिंडर मीडिया में तो भाई ऊपर से तो देना पड़ेगा केमिकल। अब बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि सर हम मिट्टी में करते हैं तो ए, सर हमको वो नहीं करना है, हम क्या कहते हैं, हम नहीं कर सकते हैं, मिट्टी में करते हैं तो हम केमिकल डाल देंगे तो मिट्टी ख़राब हो जाएगा, तो सर ये हो जाएगा, सर वो हो जाएगा, सर हम केमिकल करेंगे तो इतना मगजमारी क्यों करें, फिर हम गोबर के खाद में ही क्यों ना कर लें। तो जब इतना ही ज्ञान है तो फिर वीडियो ही मत देखिए, फिर कर लीजिए अपने हिसाब से। अरे सब कुछ होना रहता तो आलू प्याज टमाटर में इतने केमिकल डाल डाल के आपको खिला रहा है, बेच बेच के सारे लोग अब खा रहे हैं। अब गुलाब के लिए जो है इतना दिमाग आप क्यों लगा रहे हैं? जितने फल खा रहे हैं सब में जिब्रेलिक एसिड ठोका रह रहा है। इतना बड़ा बड़ा जो ले रहे हैं बैगन और केला पपीता, वो सब क्या है? वही है। तो इसलिए वो सब बातों पे ध्यान नहीं देना है हम लोगों को। कहने का मतलब फूल है, देखिए हम लोगों का शरीर हो गया कमज़ोर, ठीक, और गुलाब एक चाइना प्रोडक्ट है, उसको बहुत चाइनीज़ खाना पसंद होता है। चिली पनीर खाएगा, चाउमीन खाएगा, बर्गर खाएगा, पिज्ज़ा खाएगा। तो यही चीज़ है, ये सब इंग्लिश रोज़ है और इंग्लिश रोज़ के लिए इंग्लिश तरीके से डेवलपमेंट करना पड़ता है। तो यही मेन बात है, मतलब थोड़ी सी एक हंसी वाली इसलिए बात है कि ये फैक्ट बात है। बहुत लोग बोलते हैं, कल कमेंट आया था कि सर हम मिट्टी में अगर हम केमिकल डालेंगे तो मिट्टी ख़राब नहीं हो जाएगा। हम क्या उनको जवाब दें? इतने सारे कमेंट्स करते हैं, कितना कोई जवाब देगा भाई? इतना ही आपको दर्द है तो गुलाब उगाना ही छोड़ दीजिए, बात ही ख़त्म हो गया। क्यों सर, सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? तो ये सब चीज़ें हैं, इस पे हमको फोकस बस इतना ही करना है कि थोड़ी सी बेसिक को हमको पकड़ के चलना है। और जब तक रहा रूट में बैक्टीरिया डेवलपमेंट, तो आप लिप कंपोस्ट भी देंगे, सरसों की खली भी देंगे, कम पैसे। देखिए जो भी चीज़ मैंने बताया हल्के हल्के पैसे में बताया, ज़्यादा पैसे में मैंने नहीं बताया है। ये शॉर्टकट तरीका है कि घर में हमको गुलाब करने के लिए हमको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है।
बहुत सारे लोग को एक्चुअली है क्या कि मेन के इतने सारे प्रोडक्ट मार्केट में आ गए हैं। अभी दस दिन अगर हमको कोई फॉलो करेंगे, दस दिन दूसरे करेंगे, वो बोलेगा अरे बारह इकसठ, अरे उससे कुछ नहीं होने वाला है, तुम ये लेके आओ। वो बेचारा क्या करेगा, वो तो तड़पा हुआ है, अरे यार हमको जल्दी करना है, वो जाकर बेचारा वो खरीद के लेके आएगा। तो इसलिए क्या होता है, वो वो चीज़ होल्ड हो जाता है, दूसरा चीज़ दस दिन यूज होता है, उससे भी रिजल्ट नहीं मिलता है। नहीं मिलने का कारण क्या है, आपका प्लांट्स उस कैटेगरी में डेवलप ही नहीं हो पाया है। और एक बात और है, गुलाब के लिए हर एक चीज़ सूटेबल नहीं होता है। देखिए कोई भी प्रोडक्ट होता है ना, बैगन, टमाटर, भिंडी, कंपनी लिख के देती है पीछे। गुलाब एक ऐसा चीज़ है ना, राजा चीज़ है, इसको बहुत ही मतलब कम वो क्या कहते हैं चीज़ों की आवश्यकता है। हाँ एक चीज़ और है, माइक्रो न्यूट्रिएंट मैंने नहीं बताया, तो बास फोलियर का माइक्रो न्यूट्रिएंट कॉम्बी टू जो है आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। रेक्सोलिन वगैरह जो है अब बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही हैं, ऐसा नहीं है कि कल तक हम रेक्सोलिन बता रहे थे, आज हम बेस फोलियर बता रहे हैं, तो आप जो है फिर वो बोलेंगे कि लग रहा है सर कि आप कल तक तो रेक्सोलिन ही बता रहे थे। हम रेक्सोलिन आज भी बता रहे हैं, कल भी बता रहे थे, लेकिन डुप्लीकेट ही बहुत हो रहा है अब। अब वो अब समझ गए ना, भाव बढ़ गई है, समझिए बात को, कंपनी की भाव नहीं बढ़ी है, जो लोग डुप्लीकेट ही कर रहे हैं इंडिया में उसकी भाव बढ़ गई है, ये चीज़ है। अब तो सुनने में आ रहा है रेक्सोलिन में आटा मिला करके ऐसी कुछ प्रोडक्शन तैयार किया जा रहा है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ जर्मनी टेक्नोलॉजी से बास फोलियर का जो है मिट्टी में जो न, ये नए लोगों के लिए है, ये वीडियो जो है नए लोगों के लिए मतलब था कि हाँ जो करना चाहते हैं कि क्या क्या हमको बस एक प्रोडक्ट सामान चाहिए, इससे ज़्यादा कोई सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत अच्छा आपका प्लांट्स ग्रोथ होंगे, ये चीज़ है। और अब संडे को ही हम लाइव करेंगे, थोड़ा सा हम भी रेस्ट लेंगे आप लोगों से, क्योंकि आप लोग भी रोज़ रोज़ मैं परेशान कर रहा हूँ तो थोड़ी सी अच्छा नहीं होता है। और वीडियो देखिए तो आप लोग बेसिक चीज़ को समझिए कि हम क्या कह रहे हैं, ये चीज़ है। तो और कोई सवाल जवाब हो तो आप संडे को हमसे कर सकते हैं। और बस यही चीज़ थी, आप नॉर्मली प्रक्रिया से इस चीज़ को करिए। और चैनल पर नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, टेलीग्राम और फेसबुक ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी प्लांट्स आप दे सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ सर, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।